आपको किसी लड़, लड़की का, महिला का मैसेज आएगा, दोस्ती करेगी, दोस्ती के बहाने आपसे वीडियो कॉल करेगी, आपके फेस को यूज़ करके उधर से न्यूड फिल्म चला के आपको ब्लैकमेल करेंगे। तो अगर किसी के साथ ऐसा होता है, कोई वीडियो कॉल आती है तो अपना चेहरा मत दिखाएं। अगर आपने चेहरा दिखा दिया, आपके साथ फ्रॉड हो गया, तो उसके लिए आपको 1930 पे कॉल करनी है। Cyber crime dot G O V dot in पे आपने अपनी कंप्लेंट करनी है।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने चैनल YPB NEWS में आपका स्वागत है। मैं parveenbhardwaj आज आपको haryanapolice से ASI Chand जी से मिलवाने जा रहा हूं। किस मैटर को लेकर हम आज इनसे बात करने जा रहे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। चांद जी जो है साइबर के एक्सपर्ट हैं, काफ़ी नॉलेज रखते हैं। आज के टाइम पे जो फ्रॉड्स चला हुआ है, जो साइबर फ्रॉड्स जो होते हैं, जैसे कि आप किसी भी व्यक्ति को अनजाने में अपना ओटीपी शेयर कर देते हैं, या आप एटीएम के अंदर जब पैसे निकलवाने के लिए जाते हैं, कई बार उस तरह से भी आपका एटीएम जानकार आता है या कोई अननोन आता है, तो आपके पैसे कई बार आपने देखा होगा, सुनने में भी आया होगा कि आपका एटीएम यूज करके बदला भी जाता है एक दूसरे के साथ, उनके एटीएम से पैसे निकालने के, इस तरह से कई तरह के जो फ्रॉड्स होते हैं। तो हम चांद जी से जानेंगे जो आज के टाइम में किस तरह से नया ट्रेंड चला हुआ है, उसके बारे में चांद जी बताएंगे कि क्या-क्या आज के टाइम में और किन-किन चीज़ों से बचने की ज़रूरत है, क्या-क्या सावधानियां हैं।
नमस्कार शर्मा जी, आपको हमारे साइबर अवेयरनेस के बारे में आप वैसे भी पहले भी अपडेट देते रहे हैं, लेकिन अब आप आपने हमारे पास आके बड़ा अच्छा काम किया है, जिससे लोगों को काफ़ी जागरूकता आएगी। मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी को अवेयर करना चाहूँगा जो साइबर फ्रॉड के ट्रेंडिंग में अभी चले हुए हैं उनके बारे में।
जी जी। तो सबसे पहले तो चांद जी, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, लोग ओटीपी शेयर कर देते हैं तो उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं एक बात बताना चाहूँगा, जो पैसा होता था पहले हम अपनी तिजोरियों में रखते थे, तिजोरियों के अंदर छुपा रहते, चोरों का भय रहता था, भाई ताला तोड़ के चोर निकाल लेते थे।
जी जी।
लेकिन आज के दिन हमारा सारा खजाना इस मोबाइल में छुपा है, इस मोबाइल में है जो कुछ है हमारा।
बिल्कुल।
इस मोबाइल को, चलो टेक्नोलॉजी आई है, टेक्नोलॉजी के हिसाब से हमें इसको यूज़ करना चाहिए। टेक्नोलॉजी से हम दूर नहीं भाग सकते क्योंकि आगे आगे टेक्नोलॉजी का ज़माना है।
जी जी।
तो आपने उसके बारे में अवेयरनेस रखनी होगी। कैसे रखनी होगी? जैसे कोई भी अनजान आदमी आपसे किसी भी, किसी भी माध्यम से, जैसे नौकरी का झांसा दे के, फाइव जी टावर लगाने के माध्यम से, अच्छा जी वो के वाई सी अपडेट करने के लिए अगर आपसे ओ टी पी मांगता है तो ओ टी पी शेयर नहीं करना हमें किसी भी कीमत पे, वो चाहे किसी भी उससे मांगे। एक तो ट्रेंडिंग ये चला हुआ है कि भाई हम फाइव जी नेटवर्क अब जियो का फाइव जी चला हुआ है, फाइव जी नेटवर्क है, उस पर कहेंगे आपको फाइव जी अपडेट करना है, आपका फाइव जी के अपडेट करने के लिए आपको ओ टी पी बताना होगा, लोग बता देते हैं, जो हमें नहीं बताना फाइव जी के लिए। दूसरा है जैसे नौकरी का झांसा देते हैं हमारे को,
जो सिम है फोर जी में है तो फाइव जी में कन्वर्ट हो रही है, तो उनके लिए थोड़ा सा अच्छे से बता दीजिए ताकि जो लोग फाइव जी के फ़ोन्स भी ले रहे हैं तो उनको किस तरह से क्या सावधानी रखनी चाहिए।
फाइव जी जो जो फोर जी सिम है वही फाइव जी पे चलेगी। उसके लिए आपको है ना फाइव जी फ़ोन होना ज़रूरी है।
जी जी।
तो आपको फाइव जी फ़ोन में फ़ोन लेना पड़ेगा, कोई कंपनी कुछ नहीं मांगती, सिर्फ अपने फ़ोन को अपडेट करो। हर एक कंपनी का अलग अलग मॉडल है, मॉडल के हिसाब से उसकी अपडेट आती हैं। जैसे कंपनी अपडेट आएंगी उसके अनुसार आपके फ़ोन में फाइव जी चल पड़ेगा।
जी।
और एक और बताना चाहूँगा मैं, आज जो फ्रॉड चला हुआ है,
तो इस इससे फ्रॉड होने का खतरा कैसे रहता है?
ओटीपी पूछेंगे अपने बहाने से, वो जैसे आपकी सिम फोर जी है उसको फाइव जी में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए आपको एक कोड भेजेंगे कंपनी, और कोड के, के बहाने वो ओटीपी ले लेते हैं और हमारा खाता खाली कर लेते हैं।
तो दोस्तों बड़ी अच्छी जानकारी सर ने दी है हमें, तो आपको इस तरह से अवेयर रहने की ज़रूरत है। ये तो सर आपने बहुत ही अच्छी जानकारी दी, क्योंकि आजकल लोग फाइव जी में कन्वर्ट कर रहे हैं अपने फ़ोन को।
और एक और ट्रेंडिंग में चला हुआ है, आपके पास फेसबुक से व्हाट्सएप पे आपको किसी लड़, लड़की का, महिला का मैसेज आएगा, दोस्ती करेगी, दोस्ती के बहाने आपसे वीडियो कॉल करेगी, आपके फेस को यूज़ करके उधर से न्यूड फिल्म चला के आपको ब्लैकमेल करेंगे। तो अगर किसी के साथ ऐसा होता है, कोई वीडियो कॉल आती है तो अपना चेहरा मत दिखाएं। अगर आपने चेहरा दिखा दिया, आपके साथ फ्रॉड हो गया, तो उसके लिए आपको 1930 पे कॉल करनी है, cyber crime dot G O V dot in पे आपने अपनी कंप्लेंट करनी है।
जी जी।
और किसी भी इस तरह के फ्रॉड से बचने के लिए हमें अवेयर रहना बहुत ज़रूरी है।
तो कहने का मतलब ये है कि जो आपको कॉल करते हैं या वीडियो कॉल करते हैं उनकी अननोन नंबर से वीडियो कॉल नहीं उठानी चाहिए।
बिल्कुल जी, हमें किसी भी अनजान आदमी है जो जानकार नहीं है वीडियो कॉल कर रहा है तो हमें नहीं उठानी चाहिए। और मैं ये कहूँगा कि जैसे एक अनजान आदमी है, ओटीपी नहीं बताया, कुछ नहीं बताया, आपको फ़ोन आएगा, उस बैंक से बोल रहे हैं, उस बैंक से बोल रहे हैं, और आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड कराएंगे एनी डेस्क के नाम से, उसमें नो कोड का, नो कोड, नो अक्षर का कोड होगा, वो आपके फ़ोन में इंस्टॉल करवाएंगे और आपके फ़ोन का सारा एक्सेस उनके पास चला जाएगा। जैसे भी वो ट्रांजैक्शन करेंगे या कुछ भी करेंगे, आपकी स्क्रीन उनको शो करेगी, उनको शो करेगी तो वो अपने आपके फ़ोन का पूरा एक्सेस ले लिया, आपके खाते को खाली कर सकते हैं। तो इस तरह कोई भी एनी डेस्क, एनी डेस्क है, जो एनी डेस्क का मतलब यही है, इस, इस फ़ोन का सारा एक्सेस दूसरा ले सकता है। दूसरी है team, team viewer quick quick support के नाम से है। इस तरह की काफ़ी एप्लीकेशनें हैं जो चली हुई हैं ट्रेंडिंग में, वो हमें कोई अगर एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बोले तो नहीं करनी है।
ये सब जानकारियाँ लोगों को पता नहीं है, आप बहुत ही अच्छी जानकारियाँ दे रहे हैं और हमें भी अच्छा लग रहा है कि हम इस तरह की मुहिम में अवेयर लोगों को करने में भूमिका निभा पा रहे हैं। तो सर इसके अलावा और क्या कुछ है सर जो जिससे लोगों को बच के रहना चाहिए इस तरह से फ्रॉड्स में?
फ्रॉड्स देखिए, लोन एप्लीकेशन है, जैसे आजकल लोन एप्लीकेशनों का काफ़ी ट्रेंडिंग में है। लोन एप्लीकेशन के बहाने आपसे एक ऐप डाउनलोड कराएंगे, जिस भी कंपनी की है वो ऐप डाउनलोड करेंगे। जैसे जैसे हम उसको डाउनलोड करते हैं, हमारे कॉन्टैक्ट, हमारा आधार कार्ड वो डलवाते हैं उसके अंदर, पैन कार्ड डलवाते हैं और हमारे फ़ोन के जितने भी कॉन्टैक्ट हैं वो अपने सर्वर पे सेव कर लेते हैं। और जैसे जैसे हमने तीन हज़ार तीन हज़ार रुपये का लोन लिया, वो पाँच मिनट में लोन दे देंगे। तीन हज़ार के बदले में हम उनको छः हज़ार रुपये भी दे देंगे ना, तो फिर वो कहेंगे आपका लोन पेंडिंग है। हमने उनको मना कर दिया तो हमारे जो कॉन्टैक्ट उन्होंने चुराए थे, हमारे फ़ोन से एक्सेस किया था, उन पे कॉल करके उनको गंदा गंदा बोलेंगे। इस तरह लोगों को काफ़ी ठगते हैं।
हाँ, ये सर ये हाँ, ये आजकल बहुत चल रहा है सर। ये जब मेरे पास भी इस तरह से कई कॉल आए कि आपके नोन, आपके रिश्तेदार है, ये इस तरह से तरीके से वो कांटेक्ट ले लेते हैं, तभी हम सोचते हैं कि हमारा नंबर इनके पास कैसे गया।
कॉन्टैक्ट वही है, जैसे एप्लीकेशन वो डाउनलोड कराते हैं तो उसके अंदर एक्सेस ले लेते हैं हमारे फ़ोन का, जिसमें कॉन्टैक्ट सारे उनको उनके सर्वर पे सेव हो जाते हैं और फिर वो बाद में ब्लैकमेल करते हैं, ब्लैकमेल करके पैसे ऐंठते हैं लोगों के। इसके लिए आपको एक एक सुझाव है, जैसे आपको लोन लेना है तो जो अथोराइज बैंक हैं, अथोराइज अथोराइज जगह पे ही लोन ले, जैसे ऑनलाइन लोन के चक्कर में ना पड़े।
लोन ऐप के बारे में बता रहे हैं आप।
बिल्कुल, लोन ऐप के बारे में है, ये लोन फ्रॉड काफ़ी चला हुआ है, इसके लिए इसके लिए आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी, नहीं तो आपको परेशानी काफ़ी झेलनी पड़ेगी। और एक और बताऊंगा मैं, जैसे एटीएम में जाते हैं, बुज़ुर्ग जाते हैं हमारे, उनको पढ़े लिखे कम रहते हैं, जो भी या दिखाई नहीं देता किसी भी तरह से, वो अपाहिज हैं, वो एटीएम के अंदर जाते हैं, कहते हैं बेटा मेरा एटीएम है और मेरे पैसे निकाल दे।
जी जी।
वो क्या करते हैं, फ्रॉडस्टर एटीएम के अंदर खड़े होते हैं, जिनको नॉलेज कम होती है उनसे एटीएम को एक्सचेंज कर देते हैं और फिर उस उनका पिन डालते हैं, पिन डालने से उनको पता लग जाता है इनका पिन ये है, उसका क्लोन भी तैयार कर लेते हैं, फिर खाता खाली करते रहते हैं। तो किसी भी अनजान आदमी जो एटीएम में खड़ा है उससे अपना एटीएम न चेंज करे, ना उसको अपना ओटीपी शेयर करें।
ना उसको दे,
इन चीज़ों की काफ़ी सावधानी रखने की ज़रूरत है।
मतलब यही है कि कहने का कि जो आपके पास एटीएम है वो आप अनजान व्यक्ति को देना या तो अपने रिश्तेदार को साथ में लेके आए, किसी परिवार वाले मेंबर को साथ में लेके आए।
हाँ, जो जानकार है, दिखता है हाँ भाई ठीक है, जानकार है, उसको बच्चे को ले जाओ, घर के बच्चे को ले जाओ, लेकिन किसी अनजान आदमी को ना दें। और मैं लास्ट में आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपके साथ साइबर फ्रॉड किसी भी प्रकार का होता है तो उसके लिए आप 1930 पे कॉल करें, cyber crime dot G O V पे वो करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो लोगों की मेहनत की कमाई है वो उससे बचा जा सके। और प्रवीण शर्मा जी को मैं काफ़ी धन्यवाद बोलूँगा जो इतना अच्छा हमारा काम कर रहे हैं साइबर फ्रॉड के के संबंध में।
तो ये थे हमारे साथ चांद जी जो एएसआई हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से अपने पर्सनली भी लोगों से मिलते रहते हैं और अवेयर भी करते रहते हैं, काफ़ी एक्टिव रहते हैं। तो चांद जी, अपने अपने कीमती टाइम से इतना टाइम निकाला है तो उसके लिए हम आपका हमारे चैनल की तरफ से बहुत धन्यवाद करते हैं और इसी तरह से आप लोगों को अवेयर करते रहेंगे, ये आपसे उम्मीद करते हैं।
Thank you Sharma ji, thank you YPB news, thank you.
तो दोस्तों, जैसा कि सर ने कहा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मैं भी यही कहना चाहूँगा ताकि आप सभी लोग अवेयर हो जाएं अच्छे तरीके से इस वीडियो को अपने सर्कल में जो भी आपके नोन है या जितना हो सकता है आप जो भी वीडियो हमें देख रहे हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।
इस तरह की हम वीडियो आगे, इस तरह की आगे और वीडियो बनाते रहेंगे, जो नए फ्रॉड आते रहते हैं उसके बारे में अवेयर करते रहेंगे, लोगों की मेहनत की कमाई को बचाया जा सके, इसके लिए हम बार बार हर बार नए नए ट्रेंडिंग जो है वो शेयर करते रहेंगे आप लोगों के साथ।
तो दोस्तों, इस तरह से जो भी नए ट्रेंड से लोगों को ठगने का काम होता है, साइबर फ्रॉड्स होते हैं, तो इस तरह की कोई भी ऐसी नई जानकारी आती है तो सर से हम बात करते रहेंगे और इसी तरह से सर को हम अपने चैनल पे आप लोगों के बीच में लेकर आते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।
Thank you.